हलो दोस्तो मैं हूँ रागवेंद आप सभी का competition community में स्वागत करता हूँ आज की जो हमारी चर्चा है वो मुख्य रूप से केंद्रित जो है वो SI मेंस जो भरती आने वाली है उस पर और जो ADO का जो vacancy जो सुनने में आ रहा है उस पर रहेगी तो देखिए सबसे पहले अगर हम ADO के syllabus की बात करें इसमें टोटल जो section है वो 5 section में बटा हुआ जो पहला जो section है वो जो है समान ज्यान का है समान ज्यान इस समान ज्यान में मुख्य रूप से 36 गड़ से अंतराष्टी है ने करेंट इपर समद लीजी आप और यह दूसरी जो इकाई है भारती समीधान है समीधान नहीं छूटता है लब-लब सभी का का है वो भी तीस नमर का आएगा यही सिलेबस थोड़ा सा लीक से हटकर होता है क्योंकि बाकी जो एक्जाम होते हैं उसमें यह सब सिलेबस नहीं होता आजी का वाला section नहीं होता है बाकी आप एक चीज़ देखें इजी कैसे है जिसको मैस रिजिंग कटी है वो मैस रिज कर नहीं है और बहुत सारी चीजे जीएस में होती है था है हिस्ट्री है जोग्रॉफी है एकोनॉमिक्स है बहुत सारी चीजे कट गई है तो थोड़ा आप एजी कह सकते हैं थोड़ा सा लीक से हटकर इसलिए है क्योंकि इसमें एक आजीवका का पोर्शन तीस नमर का आप पढ़ेंगे तो उसमें घ्रामियिष विकास से संब्ध्री जितनी भी यूजए है वह पढ़ते ही होंगे तो ग्र्मयर से संब्ध्री जीतनी जितनी जिसना है यह जीए आपकी फूछी जाएंगे क्योंकि काम भी तो वहीं करना है उसी को implement करना होता है उसी में आपको work करना होता है और last में समान हिंदी का section है चुकि हिंदी सब के लिए common है तो हिंदी का भी एक section है याने 5 section है और 30-30 number के आगे याने 500 number के आपके प्रशन होंगी तो इसमें देखें GS में हमारा एक मिल गया बसको क्या और क्या है वो समीधान तो थोड़ा से इसको जहां रखेंगे और अगर हमें SI mains की बात करें तो SI mains में देखें SI mains में मुख्य रुप से 5 paper है थिक 5 paper में 100 प्रशन आएंगे आपको जैसा कि राजपत्र में लिखा है और 200 number के होगे दो घंडे अबधी भी होगी ऐसा लिखा है डिटेल से लिबस वो व्यापाम आपका जारी करेगा यही मुख्य मुख से बिंदु जो है वो है इसमें से यह तीन दिख रहा है स्टार्टिंग के समाने अरे ख險हे एंगरेज का पंपर यह सबके लिए क्या है इसी पोंडे केया लिए तीडेियो थो चाहें आपको औरじ स्ट्री पॉलिटी जोग्राफी सब कुछ आएगा तो इसमें भी आपका समिधान आपको मिल जाएगा थोड़ा इसको ध्यान देना है उसके बाद समिधान को उठाते हैं क्योंकि समिधान एडियो में देने समिधान की क्या है देखे समिधान के बात करें तो समिधान को अगर आप बाटो तो समधन विधान से बनता है, सम कहने का मतलब है, सम है आजने, सम मतलब जोड़ना, बाधना, संकलित करना, समाहित करना, और विधान का मतलब है नियम और कानून, जब हम नियम और कानूनों को एक जगा करके, समाहित करके एक बंच बना देते हैं, अपका कंपाइल कर देते हैं, एक जगा स्टोर कर देते है और उस बुक जब बन जाए उस बुक को ही हमने एक नाम देते है उस टाइटल का नाम है सम्विधान तो सम्विधान ऐसा कुछ अलग से चीज नहीं है सम्विधान क्या है नियमों और कानूनों का संग्रह है ठीक है collection है group है और इसी को जब देखो इसके definition में भी आपको मिल जाएगा सम्विधान क्या है जोड़ना बांदना संकलित करना समाहित करना सम्विधान तो सम्विधान तो सम्विधान तो बता दिये मगर सम्विधान क्यूं है मगर क्यूं है तो एक बात आप समझें प्यारे होता क्या है जब आप अकेले है तो आपको किसी भी नियम की जरूत नहीं है किसी भी विधी की जरूत नहीं है किसी भी कानून की जरूत नहीं क्यूं नहीं है अकेले हो एकदम बिंदास हो जब मन पड़ेगा तब आप जो चाहोगे वो कर सकते हो समझ रहे हो जो चाहोगे वो कर सकते हो आपको किसी भी नियम कानून की जरुवत है ही नहीं मगर जैसे ही आप समाज में आते हैं लोगों की बीच में आते हैं तो एक दूसरे की हित टकराने लगते हैं आप जब अच्छा करते हैं तो हो सकता है कि आपके कारण कोई किसी का अपना विकास कर सकेन तो नियम कानून की जरुवत है समाज को अकेले रहते हो तो को जरुवत नहीं है ये बनते ही flu मगर समाज में रहना है लोगों के साथ रहना है ऐसे देश नहीं चलता केले ने सब लोग एक साथ मिल कर रहते हैं तो हमको नियम की जरूवत है और एक ही नियम से बनेगा नहीं तो नियम कानून को हम लोग क्या करते हैं मर्ज करके रहते हैं इसलिए हम उसको समिधान कहते हैं ठीक है तो नियम कानून क्यों जरूरी जीए दोनों जब चलते हैं तो अराम से क्रॉस कर जाते हैं कभी कभी देखा होगा आप लोगोंने कई लोग जालदी के चकर में रॉंग वे से चले घुसके आ सभी सुचारू उसे व्यवस्था जो ट्राफिक है वो चलता रहता तो सिंपल सी बात है जो सिंपल सा लॉजिक है यह पूरे समाज में काम करता है और समाज का जो वर्ग है वो नियमों कानुन के बिना क्या हो जाएगा एक प्रॉपर समाज नहीं चल पाएगा फंक्शन नहीं कर पाए इसलिए जरूरी है अगर परिभासा की बात करें तो देखे समिधान की परिभासा ऐसे आप दो तीन में पढ़ सकते हैं क्या है समिधान तो नियमों कानुनों और विद्यों को जोड़ना संकलित करना समाहित करना ही क्या है समिधान कहलाता है जिससे समाज क्या है सम समाज सुचारू रूप से चल सके ठीक है और अपना विकास कर सके यही हमारा समिधान है ठीक उसके बाद और कहा है समिधान ऐसा दस्तावेज है जिसके द्वारा किसी भी देश की आपकी शाषन विवस्था संचालित होती है साषन विवस्था मतलब सुचारू से मतलब नियम कानून बनेंगे तभी तो चलेगी तो शार्षन वेवस्था चलाना हे तो समिधान को पानौन करना पड़े हैं समिधान बनाना पड़े इसके लवा देखिए चोकी नियमों कानौनों का संग्रह एक दस्तावेच के रूप में हमारे पास है, तो दो प्रकार से हो सकता है, या तो हम इस दस्तावेच को लिख लें, लिख लिख के समाइद करें, और या तो हम क्या करें, मौखिक रूप से हम औरल रूप से बता दें, जैसे नियम ऐसे औरल बता दिये, कि आपको क्या करना है, rates तो फिर हम मैं लिख के समझाए है हम इस तरह से सम्झादन को भी समझा जा सकता है इस में समयड़ास पर दो प्रपरकार से बट्टा हुआ है तो गतवा है कि लीकल्ण दूसरा और लिक्षिस समचड़ास ॐस्का नहीं इतना ही मीनिंग इसका नहीं इसका एक व्यापक क्या है जब हम सूव़य वस्ति तरीके से आप समिधान को बनाते हैं शुरू से अंत्र तक हम करें फर योजना बनाकर हम जब नियम कानू को संकलित करके बनाते उसको लखित करते हैं एक नतर है आप जैसा लिखा हुआ है वैसा ही जिसे मतलब है लिखित और लिखित नहीं इसमें बहुत ही डिफरेंस है इसको आज हम लोग कर लेते हैं जिसके दूसरी लेन एक रहें लिए तो इसमें प्रॉपर समिधान इसके नियम समय बनाने के लिए समय बनेगी सब्सक्राइब और माध्यम से एक ही बार में पुररे नियम बना लेगी जितने भी नियम जरूरी है तो यह आपका क्या हो जाएगा लिखिस सम्धान, कैसा होगा तो और लिखिस सम्धान योजना बध्ध तरीके नहीं किया इसके लिए कोई समिधान निर्मात्री सभार नहीं बनी नहीं किया आज बैठे और पूरा नियम बना लिए ऐसे एक्जामपल समझो आप जैसे माल लो आप गाडन गए और आपने कोई प्री प्लानिय नहीं की है आपने क्या किया सीधा रेंडमली सिच्वेशन देखा अकेले पाया और फूल दे दिया ऐसे एक्जामपल समझे लिजे थोड़ा कि आपने फूल दे दिया और उसके है यह हूं जयँगा लेंगे और लिखिश समीदह और अगर आपने योजणा बना योजना बना कर काम किया आ जैसे आज में जाऊँगा बस्ते में दोट्ट समोसा देंगा फीर पूछा जाएगा फिर किसी ने दिया फिर तारीफ mex़ोगी पूरा नियम बना दिया एक्दम जैसे मैं ब्रिटेन कर जो समिधान है वो लोग क्या किये उन्हों के लिए कोई नियम कानूर बनाने के लिए एक साथ कोई नहीं आया क्या हुआ उनको लगा किया रहे समाज में यह वाला चीज करना चाहिए तो उन्हों वह बैठे और लिख दिये फिर कुछ सालों बाल लगा कि यह भी जोड़ना चीए उन्हों ने आया और बैठा एक नियम लिख दिया ऐसे करकर के उनकी बुक बनी है ऐसा नहीं कि कोई एक ही दिन आया जैसे हमारे यहां हुआ एक ही दिन आया 1946 में बैठे उसके बाद करते करते आपका पचास तक बना डाले ठीक फूरा बना दिये दो साली 11 मां 18 दिन में बना डाले ठीक तो ऐसे नहीं हुआ है कि एक साथ क्योंकि इसमें क्या होगा कॉपी सभान होते हैं तो यह चीजें फिक्स हो गई तो थोड़ा समें इसमें और अंतर की जरूवत है देखें इसको और अच्छे समस्ते हैं कि इसमें और क्या अंतर है याद रखेगा इसमें समिधान निर्मात्री सभा के माध्यम से क्या होता है एक ही बार में लागू कर दिया बना दिया जाता है यह समय समय पर क्या होता है बनता है इसमें समय समय बनता है इसलिए कोई तारीख नहीं होती है कोई दिश्ची तारीख नहीं होई इसकी एक तारीख होगी कि जीजिन समिधान लाग होग जैसे 26 नौबर 940 का हमारा समिधान बनकर तयार हुआ इसका कोई शब्सक्र पर आगे बढ़ता ये अंतर है और अंतर सपास्ट करते हैं देखिए लिखे समिधान की बात करें तो लिखे समिधान में हमेशा सरवोच से असे होगा कैसे प्रिष्णा आते हैं कि हमारे भारत में कौन सरोच है आपका राश्पति है प्रधान मंत्री है न्याय पाली का है यहने सरोच होता है यहां पर कंसेप्ट नहीं है लिखी समिधान का ही कंसेप्ट है कि जहां पर लिखी समिधान है वहां पर समिधान सर्वच होता है ठीक और जहां पर मौकी याने लिखी समिधान है वहां पर जो पालिया मेठे याने संसद है वह सर्वच होती है क्योंकि वही दियम बनाती है वही सर्वच तिक जञ सक सद्धेस तिक यहां रख़े नगा पर दुसरा यह अधिनेमित होना है इन एक्ट किया जाता है यान इसको लाग!! किया जाता है इसको लागु कभ किया गया है 26 November 1949 को ठीक ये अधिन्यमित नहीं होता है इसका भीकास होता है और एक संग्रह बनता है इसलिए कोई गरती नहीं उसके कउलिए इसमें नहीं होती है इसमें लागु होने की होगी कहां रहो ठीक है मगर 22 भाग फिक्स हो गए है अपने सुना होगा कि हमारे मूल समिधान में कितने भाग थे 22 भाग थे 395 अनुच्छे थे ऐसे करके तो यह सब होता रहा हम लोगों को जैसे जैसे लगता है जोडते रहते बट यह क्या है यह धीरे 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 इसका क्रमित प्राफ नुच्छे विकास होता है तीक हमने एक बार में बना लिया और यह दीरे धीरे बनाते और जैदा तर्डेखेंगे यह ज्यादा मॉडल सकसेश है क्योंकि देखो इसमें कॉपी पेस्ट की संभाव नहीं समाद जैसे जैसे जरुत परती है वैसे वैसे बनाते हैं हम यह थोड़ा जटिल होते हैं, जटिल देखो और विस्तास से चर्चा करेंगे फिर जटिल पर, माल इजेक जब समिधान निर्माती सभा बना रही थी, तो क्या उन्होंने सोचा था कि मोबाइल आ जाएगा, इस तरह से हम बात कर पाएंगे, कभी नहीं सोचा होगा, ठीक है, तो हलाकि उसके बाद जरुद में हम लोग समसोधन किये, मगर यहाँ पर समसोधन जरुदे नहीं है, जब उनको लगा, तो उन्होंने आईटी एक्ट बना लिया, ठीक, इस तरह से आपको समझना है, और यह समिधान बनता रहा है, अलिखित या मौकिक समिधान कहने के प्लैन करके बनाया जाता, हमको इतना साल लगा, ऐसे बनाना, इतने लोग होगे, यह कमिटी होगी, ऐसे बनेगा, समिधान निर्मातरी सभा होगी, ठीक, यहाँ प्लैन नहीं होगा, यह रेंडम होते जाएगा, जैसे जरुद हैं वैसे वैसे होगा, एक्जाम्पल की बात करना है समझना है ठीक है यह से लेके चलेंगे धीरे-धीरे हम लोग इस पूरे को को सेशन को complete करेंगे ठीक है वह लो सम्विधान को देख लेंगे तो देखें और बात करें समीधान की तो देखें इसमें कुछ वन लाइनर भी बनते हैं, जैसे विश्व का प्रथम समिधान कौन सा हुआ, तो ब्रिटेन का हो जाएगा, विश्व का पहला लिखी समिधान कौन सा हो जाएगा, तो वो USA का हो जाएगा, और विश्व का सबसे बड़ा लिखी समिधान भारत का हो जाएगा, तो यह वन लाइनर आप याल रखेंगे क्योंकि बिटेन दीरे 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 अपने समिधान में चीज़े जोड़ी और जिसे अमेरिका है उसने एक साथ पैड़कर समिधान पूरा बना दिया तो यहीं अंतर होता है तिक उसके बाद और बात करें तो देखो समिधान में अगर अंग की बात और दूसरा दूसरी बात होरा कि अगर मालो किसी को नियम कानूस समझ नहीं आ Jud Keep उसको कैसे समझारइगा उसको उसको भी समझाना पड़ेगा न तो यह आपको या रखने करती है उनको क्या करने कहते ह। ich कि विधान के तीन भागों है तीन थीक यह तीन अंगे तो पहला है आपका विधाइका विधायका जो है इसमें विधायी सब्द जुड़ा हुआ विधी याने विधाय लेजिसलेट्व जो नियम कानुं बनाते हैं कुण bana यह को बनाता हैं जो सारे क्या हो जांगे विदाययका के अंग हो उसके लावा कारपालिका कारपालिका का भी सुप्रीम कोन होता है राश्पती ही होता है वही और देता है सारे काम राश्पती के नाम से ही होते हैं उसके जो मंत्री होते हैं वह भी कारपालिका काम करवाते हैं नियम बन गया तो काम करवाना है उसके बाद सरकारी जो अधिका नियाय तो करती ही है साथ में ये भी जनता को मालीजे नियम करने समझ नहीं आ रहे हैं ये समझाने के लिए थोड़े बठी है तो क्या करेगी ये तो यह क्या करेगी नियाय पालिका इसको समझाने का भी कारे करती है इसको या रखेगा नियाय पालिका को परिभासित करने का क कोन करेगा तो न्यायखाल पालिका करेगlo या रखेगा और सथासत करने का भी काम करती है चौथा अंग जो है वह रहिए चौथा अंग बीडिया को सबकूर की देखे, तीन अंग है, बट आपसे जब पूछे कि समिधान का चौथा अंग, क्योंकि विधाईका को भी प्रभावित करती है, कार पालिका को भी प्रभावित करती है, और न्याय पालिका को भी कई सीमा तक प्रभावित करती है, इसलिए मीडिया को समिधान का चौथा इस्त चर्चा रहेगी तो समिधान का निर्माड उद्वहर विकास कैसे हुआ विश्य में कैसे समिधान आया फिर भारत में कैसे समिधान आया इस पर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे ठीक है आज के लिए इतना ही रखते हैं ठीक ओके टैंक यू